Hey guys very good morning तो आज हम बात करेंगे, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में कहा था कि नहरों के बारे में और भौगोलिक जो स्थिति है Bihar की, उसमें क्या क्या कहाँ कहाँ पे पाए जाते हैं, पहाड़ कहाँ है, मैदान कहाँ है, कौन सी मिट्टी है, इसके बारे में जानने की कोशिश करेंगे, ठीक है? तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी बकचोदी के। तो <clears throat> मैं नहरों के बारे में छोटा सा बात बता दूँ आपको कि Bihar के जो, देखिए ज़्यादा उसको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। दो तीन चीज़ें हैं, दो दो तीन इंपॉर्टेंट नहरें हैं जो उसी नदी के नाम पे है जिस नदी का वो है। जैसे पूछ सकता है ना कि ये नहर किस नदी पे बना हुआ है, जैसे सोन नदी का नहर बना है, सोन नहर परियोजना, वो सोन नदी पे बनाई, कोई भी जज कर सकता है। मैं कुछ ऐसे परियोजनाओं के बारे में बताऊँगा कि जो जनरली जज नहीं किया जा सकता है। तो और Bihar में ज़्यादातर जो परियोजनाएँ बनाई गई हैं, नदी जो, नदी की परियोजनाएँ जो जितनी भी नहरें बनाई गई हैं, आप अगर नहीं पता रहेगा तो आप गंडक नदी पे आँख बंद करके मार दीजिएगा, क्योंकि गंडक नदी पे ही ज़्यादातर परियोजनाएँ बनाई गई हैं, ठीक है। जैसे मैं आपको नाम बताता हूँ, त्रिवेणी नहर, तिरहुत नहर, तेऊर नहर और सारण नहर, S T T T, Triveni, Tirhut, Teur, Saran, ये चार परियोजनाएँ जो हैं, चार नहर हैं, ये गंडक नदी पे बनाई गई हैं। अब कोसी नदी पे दो परियोजनाएँ बनाई गई हैं, पूर्वी कोसी नदी परियोजना पर पश्चिमी कोसी परियोजना, ये तो कोई भी जज कर लेगा कि कोसी नदी पे बनी होगी, लेकिन कोसी नदी पे एक अलग नाम से जैसे राजपुर नहर परियोजना, राजपुर नहर बनाई गई है, तो ये थोड़ा जज करना मुश्किल, तो ये आप जान लीजिएगा कि ये कोसी नदी पे बनाई गई है, ठीक है। तो बेसिक बेसिक मैंने आपको बात बता दिया, जो थोड़ा सा जज करना मुश्किल हो जाता है। नहीं पता होगा तो गंडक नदी आँख बंद करके कर लीजिएगा, क्योंकि most of the question Gandak नदी से पूछे जाते हैं, ठीक है। त्रिवेणी नहर, तिरहुत नहर, सारण नहर, तेऊर नहर, ये गंडक नदी पर बनाए गए नहरें हैं। राजपुर नहर कोसी नदी पे बनाई गई है, पूर्वी कोसी नहर, पश्चिमी कोसी नहर कोसी नदी पे बनाया गया, सोन नदी परियोजना सोन नदी पे बनाया गया है, इतना आप जान चुके हैं। तो ये हो गई नहरें Bihar की, ठीक है। इससे बात खत्म करते हैं। अब देखिए, मैंने आपको बताया था कि Bihar को दो भागों में क्या, Bihar को दो भागों में डिवाइड करती है क्या, कौन सी नदी है, तो गंगा नदी है। गंगा नदी जो है Bihar को एग्जैक्ट दो भागों में डिवाइड कर देती है। ऊपर का हिस्सा जो हो जाता है उत्तरी Bihar हो जाता है और नीचे का जो हिस्सा होता है वो दक्षिणी Bihar हो जाता है, ठीक है। तो जैसे मैं ये दिखाने की कोशिश करता हूँ, आप देख रहे होंगे कि ये Bihar है, Bihar के बीचों बीच से ये जा रही है आपकी कौन सी नदी, गंगा नदी है। ऊपर का हिस्सा जो है उत्तरी Bihar है, नीचे का हिस्सा दक्षिणी Bihar है। अब देखिए, मैंने बता दिया कि दो भाग में डिवाइडेड है, ठीक है। अब जो उत्तरी हिस्सा है यहाँ पर, इसका जो क्षेत्रफल है वो लगभग है छप्पन हजार नौ सौ अस्सी किलोमीटर स्क्वायर, संतावन हजार याद रखिएगा, अप्रॉक्स फिगर में seventy, fifty seven thousand kilometre square इसकी एरिया है। मतलब ज्यादातर एरिया जो है उत्तरी Bihar का है। दक्षिणी Bihar जो है उसका तैंतीस हजार छह सौ सत्तर किलोमीटर स्क्वायर, मतलब साढ़े तैंतीस हजार किलोमीटर स्क्वायर दक्षिणी Bihar का क्षेत्रफल है और उत्तरी Bihar का क्षेत्रफल जो है अप्रोक्सीमेटली फिफ्टी सेवन थाउजेंड और you can say fifty six thousand nine hundred seventy kilometre square, okay. तो ऐसे मतलब ये यार Bihar में पता नहीं क्या ये लोग क्वेश्चन पूछते हैं यार, एकदम फिगर पूछ देते हैं कि कितना है, कितने किलोमीटर स्क्वायर है।
तो एक अंदाजा रहेगा तो आप गेस कर सकते हैं, ठीक है। कितना फैक्ट आदमी कितना याद रखेगा, बात यह है ना कि कितना फैक्ट याद करोगे, बहुत सारी फैक्ट ही फैक्ट तो है पूरी हिस्ट्री जो है बिहार की, ठीक है। बिहार दो भाग में डिवाइड हो गया। अब पूछता है कि बिहार का जो भौगोलिक विस्तार है उसमें क्या क्या, तो बिहार का जो उत्तरी क्षेत्र है वो मैदानी क्षेत्र है, दक्षिणी क्षेत्र भी मैदानी क्षेत्र है लेकिन पठार भी है। उत्तरी क्षेत्र का उत्तर पश्चिमी हिस्सा जो पहाड़ियां है, जहां पर आपको मिलेगी सोमेश्वर की पहाड़ी, रामनगर दून की पहाड़ी और क्या मिलेगा आपको, दून घाटियां मिलेंगी, ठीक है। तो बिहार में पर्वतें कहाँ पाई जाती हैं, पहाड़ कहाँ पर है, तो बिहार के उत्तर पश्चिमी हिस्से में पर्वत पाई जाती है। अब पूछेगा बिहार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, भाई पर्वत ऊपर ही पाया जा रहा है तो ऑब्वियसली ऊपर ही होगा। कौन से हिस्से में होगा, उत्तर पश्चिमी हिस्से में होगा। कौन सी होगी, सोमेश्वर की पहाड़ी सबसे ऊंची पहाड़ी है। यहीं से ज्यादातर आपकी नदियां ओरिजिनेट होती है। मैंने आपको ये भी बताया कि ज्यादातर नदियों का जो नहर परियोजनाएं हैं, जैसे सारण सारण त्रिवेणी नहर, तिरहुत नहर, तेऊर नहर, ये सारी की सारी परियोजनाएं, ज्यादातर परियोजनाएं जो है ये आपकी कहाँ से निकाली गई, गंडक नदी से। और गंडक नदी के किस हिस्से से, तो ये वही हिस्सा है उत्तर पश्चिम का जो सोमेश्वर की पहाड़ी वाला जो रेंज है ना, यहीं से ये पर्वत, ये नहरों को निकाला गया। तो बिहार में क्या क्या पाया जाता है, मैदानी हिस्सा है, पर्वतीय क्षेत्र है और पठारी क्षेत्र है, ठीक है। पठारी क्षेत्र मैंने आपको ब्राउन ब्राउन दिखाया है, ठीक है, ऐसे, ठीक है। तो मैं पर्वतीय भाग के बारे में स्टार्ट करता हूं ऊपर से। उत्तर पश्चिमी हिस्से में पर्वतीय क्षेत्र है। पर्वतीय क्षेत्र में कौन कौन सी है, मैंने बताया पर्वतीय क्षेत्र जो है उसमें सोमेश्वर की पहाड़ी, रामनगर दून की पहाड़ी और दून घाटी है, तीन चीजें हैं। सोमेश्वर की पहाड़ी हो गई, ठीक है। अब ये देखते, इसके आगे देखते हैं। तो ये मैंने बता दिया कि तीन पर्वतीय क्षेत्र तीन है, इसमें नदियों को निकाला जाता है, नदी परियोजनाएं हैं ज़्यादातर वहाँ पे, घाटी है, घाटी दून घाटियाँ जो हैं वहाँ पे कई परियोजनाएं चलाई जाती है। वहीं पे वाल्मीकि टाइगर रिजर्व भी आपका है। आपने सुना होगा कि बिहार का जो टाइगर रिजर्व वाल्मीकि वन्यजीव अभ्यारण्य है, तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है या नेशनल पार्क है, वो वहीं पे है आपके उत्तर पश्चिम के पश्चिमी चंपारण में, ठीक है। यहीं से नहरें निकाली गई हैं, मैंने आपको चारों नहरों का नाम बता दिया, सारण, तिरहुत, तेऊर और त्रिवेणी, ये नहरें निकाली गई हैं, यहीं से निकाली गई हैं। अब मैदानी क्षेत्र की बात करते हैं, उत्तर का मैदानी क्षेत्र। बिहार का जो उत्तर का मैदानी क्षेत्र है ना, वो ऐसा है कि जैसे क्या है, आप देखिए, जैसे ये मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। बिहार का जो लैंड का सिस्टम है वो ऐसा है, मतलब उत्तरी बिहार ऐसे है और दक्षिणी बिहार ऐसे है, दोनों का जो ढलान है ना वो बीच के साइड में है। अब बीच के साइड में है तो ऑब्वियसली यहां से जो नदी ओरिजिनेट होगी वो डेफिनेटली वो नीचे की तरफ जाएगी, इधर भी जो दक्षिणी बिहार में जो ओरिजिनेट हो रही है वो भी नीचे आएगी। तो बीच से गंगा नदी है, इसीलिए सारी नदियां बिहार की जाकर के गंगा नदी में, ज्यादातर एक आध दो नदियां को छोड़ दो, जैसे अजय नदी है वो नहीं गंगा नदी मिलती है, लेकिन ये जो नदियां हैं सारी की सारी जाकर के बिहार में प्रवेश कर जाती है, बिहार के गंगा नदी में जाकर के मिल जाती है, ठीक है। तो यहाँ जितनी भी नदियां होंगी वो कहाँ से निकलेंगे, निकलेंगी हिमालय से, उत्तरी उत्तरी भाग में जो हिमालय हिमालयन रिवर है ये सारी निकलेंगी ऊपर से, लेकिन ढलान नीचे है तो ऑब्वियसली नीचे की तरफ जाएंगी, तो नीचे की तरफ जाएंगी तो यहाँ पे क्या होगा, गंगा नदी में मिल जाएंगी, इधर वाली भी गंगा नदी में आके मिल जाएंगी। अब क्या होता है, हिमालयन रिवर जो सिस्टम है ना, वो बारिश ज़्यादा होती है उस हिस्से में। उस हिस्से में बारिश जब ज़्यादा होती है, नदियों का उद्गम लगातार सालों साल रहता है, सदा प्रवाही, सदा नीरा नदियाँ होती इसीलिए सदा नीरा कहा गया है, गंडक नदी को सदा नीरा नदी कहा गया क्योंकि हमेशा पानी रहता है उसमें। तो इसीलिए Bihar का जो उत्तरी हिस्सा है, Bihar का जो उत्तरी वाला हिस्सा होगा ना, वो हमेशा उपजाऊ होगा। क्यों होगा? क्योंकि पानी की कमी नहीं है। पानी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है ना कृषि के लिए, तो पानी की उपलब्धता बहुत ज्यादा जरूरी है। उर्वरता और पानी की उपलब्धता दोनों ही आवश्यकता है। तो ऊपर से नदियों का लगातार प्रवाह बना रहता है, सालों साल नदियाँ होती हैं, सूखती नहीं है। इसलिए ऊपर में जो Bihar में पाई जाती है मिट्टी, उसे कहेंगे, देखिए जलोढ़ तो रहेगी, जलोढ़ मिट्टी तो रहेगी, एलुवियल सॉइल तो रहेगी, लेकिन जलोढ़ मिट्टी दो प्रकार की होती है, एक होती है खादर, एक होती है बांगर। खादर जो है वो नवीन जलोढ़ होती है, बांगर जो है वो पुरानी जलोढ़ होती है, ठीक है। नवीन जलोढ़ जो होती है, नवीन जलोढ़ का मतलब होता है ये बहुत ज्यादा उपजाऊ होती है, इसमें लगातार वर्षों वर्ष, जैसे अब मैंने आपको बताया उत्तरी Bihar में आपकी कोसी नदी बहती है, कोसी नदी को क्यों क्या कहते हैं, Bihar का शोक कहते हैं। क्या होता है, वो बहुत ज्यादा मात्रा में पानी आती है, पूरा चारों ओर फैल जाती है। अब एक बात बताइए, पानी जब पूरे चारों ओर खेतों में फैला और जब पानी हटा तो उसके कारण जो बहा करके लाई हुई उर्वरता वाली मिट्टियाँ हैं, बालू है, ये सब कहाँ पे डिपॉजिट हुई, खेतों में डिपॉजिट हुई। इससे क्या हुआ, मिट्टी, मिट्टी की उर्वरता ही तो बढ़ी, तो मिट्टी की उर्वरता जब बढ़ी तो उत्पादन ज्यादा होगा। तो इसीलिए Bihar के उत्तरी हिस्से में कृषि कार्य उत्पादकता की दृष्टि से ज्यादा उत्पादन होता है, ज्यादा उर्वर मृदा है। कहाँ की, उत्तरी Bihar की मृदा। कौन से प्रकार की मिट्टी है, खादर प्रकार की मिट्टी है, नवीन जलोढ़ मृदा है। दक्षिणी हिस्से की बात करें, देखिए पठारी जो नदियाँ होती है ना, वो सदावाहिनी नहीं होती हैं, सदा नीरा नहीं होती हैं, वो लगातार वो पानी की उपलब्धता उतनी ज्यादा नहीं होती है जितना कि हिमालयन रिवर सिस्टम में होती है। यही कारण है कि जो दक्षिणी Bihar की जो सदा नीरा नदियाँ हैं, जो सदा नीरा नहीं होने के कारण, मतलब नदियों में लगातार वर्षों वर्ष पानी नहीं होने के कारण या वर्ष वाटर का कंसंट्रेशन उतना नहीं होने के कारण Bihar का जो दक्षिणी हिस्सा है उसमें जलोढ़ मिट्टी पाई तो जाती है, लेकिन, लेकिन इतनी ज़्यादा उर्वरता नहीं होती हो पाती है, क्योंकि लगातार पानी की उपलब्धता नहीं होने से मिट्टी की उर्वरता धीरे-धीरे कम हो जाती है। इसीलिए बांगर प्रकार की जलोढ़ मृदा दक्षिणी भाग में पाई जाती है। Bihar के दक्षिणी हिस्से में बांगर प्रकार की मृदा पाई जाती है, ठीक है। अब मैंने आपको बताया कि Bihar के जो ये एकदम साउदर्न पार्ट है ना, ये पठारी क्षेत्र है, पठार का क्षेत्र है। तो देखिए जो Bihar का जो साउदर्न हिस्सा है, अब उसमें भी north west, south west side, west side और साउथ ईस्ट साइड। जो साउथ वेस्ट साइड है यहाँ पठार पाया जाएगा, पठार पाई जाएगी और साउथ ईस्ट साइड जो होगा यहाँ पर क्या पाई जाएगी? मैंने आपको जैसे बताया कि भारत का, जो Bihar का जो दक्षिणी हिस्सा है, यहाँ पठार भी है और पर्वत भी है। पर्वत क्या, कौन सी? विंध्यन पर्वत श्रृंखला, ठीक है, विंध्यन पर्वत श्रृंखला। लेकिन पठार कौन से? धारवाड़ क्रम की चट्टाने हैं, ठीक है। जैसे कि छोटा नागपुर का प्लेट्यू हो गया, प्लेट्यू हो गया ना, तो वो वहीं पे पाई जाती है। अब पठार जो है, पठार में हमेशा कैसी प्रकार की मिट्टी मिलेगी? लाल प्रकार की, लाल पीली मिट्टियाँ जो होती हैं वो मिलेंगी, ज्यादा उर्वर नहीं होती हैं। तो इसीलिए जितने भी पठारी क्षेत्र होगा उसमें उर्वरता कम होगी, तो इसमें निम्न उर्वरता वाली जो चीजें हैं उसको उगाया जाएगा। और पर्वत कौन सा है? तो विंध्यन पर्वत है, वो कैमूर रेंज जो कैमूर के पास आती है, रोहतास में एंट्री करती है हल्का सा। विंध्यन रेंज की कैमूर श्रृंखला जो है वो Bihar के कैमूर में एंट्री करती है। यहाँ से कई प्रकार के पाए जाते हैं, क्या पाए जाते हैं विंध्यन क्रम के चट्टानों से? जो भवन निर्माण सामग्रियों की उपलब्धता होती है, ठीक है। पठार वाला ज्यादातर हिस्सा जो है वो तो झारखंड में चला गया, झारखंड के पास ज्यादातर हिस्सा पठार का चला गया। इसीलिए तो भारत, Bihar की जो कहते हैं कि इकोनॉमी का बहुत बड़ा जो रोल प्ले करती थी झारखंड की जो जितनी भी पठारी क्षेत्र के उत्पादन के क्षेत्र जो थे, जो कोयला उत्पादन होता था, अयस्क का उत्पादन, लौह अयस्क जो बनते थे, एल्यूमिनियम का उत्पादन होता, पायराइट बॉक्साइट, ये सब चीजें जितने होती थी, ये सब चीजें नहीं हो पाती हैं। पायराइट बॉक्साइट तो खैर ये तो आपकी उसकी विंध्यन क्रम की चट्टानों से उत्पादन होता है, लेकिन ज्यादातर जो जो पठारों से उत्पादित होने वाली चीजें थी वो तो Bihar के झारखंड वाले हिस्से में चली गई। इसलिए Bihar का हल्का सा हिस्सा जो है, जो साउथ पूर्व, साउथ ईस्ट का जो हिस्सा है, जो दक्षिण पूर्व का हिस्सा है, यहाँ पर कुछ पठारी चीजें उपलब्ध हैं और यहाँ से कुछ अयस्क की उपलब्ध प्राप्ति हो जाती है, ठीक है। तो ये मैंने बताया आपको कि Bihar का जो भौगोलिक विस्तार है उसमें क्या पाया जा रहा है। मैंने बताया उत्तर पश्चिम में आपको क्या सोमेश्वर की पहाड़ी, रामनगर दून का क्षेत्र और दून घाटी है। उत्तरी भाग में आपको मिलेगा मैदान, मैदानी क्षेत्र जो है जहां पर नवीन जलोढ़ प्रकार की मृदा पाई जाएगी। क्यों? क्योंकि लगातार सदावाहिनी नदियां है, सालों साल पानी की उपलब्धता होती है, इसलिए उर्वरता ज्यादा होती है, उर्वरता ज्यादा रहेगी तो उत्पादन ज्यादा होगा। दक्षिण में मैंने बताया पठारी क्षेत्र है, सबसे नीचे पठारी क्षेत्र, इधर का हिस्सा जो है वो पठारी क्षेत्र है, इधर का हिस्सा पर्वतीय क्षेत्र है। कैमूर पहाड़ी आती है, कैमूर पहाड़ी से कुछ भवन सामग्रियों का उत्पादन होता है। इधर की इधर का जो हिस्सा है वहां पे क्या है, पठारी क्षेत्र है, तो इसमें लौह अयस्क का उत्पादन होगा, लेकिन यहाँ से जो नदियां जाती हैं उसमें उतनी कंसंट्रेशन वाटर की नहीं होती है, इसलिए इतनी उर्वरता नहीं है। इसलिए दक्षिणी भाग में आपको किस प्रकार की मृदा मिलेगी? जलोढ़ मिलेगी, लेकिन बांगर प्रकार की पुरानी जलोढ़ मिट्टी मिलेगी। और जो पठारी क्षेत्र है उसमें लाल और पीली प्रकार की मृदा मिलेगी। और जो गंगा नदी का जो बेल्ट है, जो जो गंगा नदी में जाकर के ज्यादातर नदियां मिलती हैं, ठीक है, जो गंगा नदी का क्षेत्र है, जो बीचों बीच गंगा नदी को जो Bihar को कट कर रही है, यहाँ पर आपको सबसे ज्यादा उर्वर प्रकार की मृदा मिलेगी, जिसे टाल मिट्टी कहते हैं, टाल प्रकार की मृदा, ठीक है। ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अब देखिए, अब बात करते हैं हम लोग कुछ सेंसस पे बात कर लेते हैं।
देखिए मैं भारत के रेफरेंस में बात करूँगा, या एक काम करता हूँ, मैं एक दूसरे वीडियो में सेंसस पे वीडियो बनाता हूँ, ठीक है? Thank you guys.